एसी ही क्लासिक मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें, बॉलिवुड क्लासिक और बेल आइकन को प्रेस करें वतन के लाह में वतन के नाजवाँ चरीको, उकारते हैं ये जमी आदमाँ चरीको वतन के लाह में वतन के नाजवाँ चरीको उनाम कुछ वतन के सुष्मनों के इंत्रका में इन अपने दोनों बागुओं के रंजरों मता में वतन के बात से वतन के बागवाँ चरीको वतन के लाह में वतन के नाजवाँ चरीको हम अपनी है तस्वीज उन शहीदों की भेंट करते हैं जिन्होंने वतन की आधादी के लिए अपनी जिन्दगियां हस्ते हस्ते कुर्बान कर दी 1930 में जलगाश्ट पिता महात्मा गांजी ने नमक का कानून तोड़ कर बिटी सरकार के सलाब अंदोलन किया था तो पंजाब ये इस शहर अम्रत सर में तो पंजाब ये इस शहर अम्रत सर में 35-0 अपनी मा को बलाना अच्छा पिता जी मा पिता जी का टेलेफून है तुम लोग सेठी मतरा की हाँ चले जाना मैं वहीं आऊंगा तो राम और मैं दोनों जाए अच्छा विनोड आप कहां गया है अलो देखना विनोड वहां आ है कौन विनोड विनोड आ रहा है अलो विनोड देखो बेठा तुम राम के साथ पार्टी में चल जाना जी मैं भी वही पहुंच जाऊंगा अच्छा भीता जी मां मैं बड़ा हूँगा तो जवाहर लाल बनूँगा हाँ मेरी लाल परंतु मां फिर किता जी को मुती लाल बनना पड़ेगा शरारती शाची अगर राम जुहारलाल बनेगा तो मैं कमला मेरू बनूँगी ओ मेरी बहुरानी बनागी तो लो मुह मिठा कर लो अब तुम क्या बनुगे विलन कैलों मैं मैं पुलीस का कप्तान बनूँगा और राम को पकड़कर कैट करूंगा अच्छा तुम खास लो मैं अभी अभी हम अआइशा यो हम वहरे होड़ी पर्टे राम को पकड़कर कैट करेगा देखो शीला बदेशी कप्रे पेंगे टोड़ी बच्चा बन जिया है, राम को काथ करेगा, ए देखो शीला, तु मझे टोड़ी बच्चा कह जिए तो कुछ नहीं कहता, अगर और कोई कहता उसका मुह तोड़ देता अच्छा, हम कहते हैं तुम्हे टोड़ी बच्चा तोड़ी बच्चा जिखो राम, तोड़ी बच्चा टोडी बच्चा चाची क्या हो रहा है ये हाई हाई जवाहलाल और कमला नहरू मिलकर लोगों को मारा करते ही चलो अब पार्टी में जाने का मक्त हुगया चलो इए आज कौनसा ड्रामा कर रहे हो आपको बताओंगा नहीं पिता जी वगर ड्रामा ऐसा करूँगा कि आप सब याद रखें नहीं अच्छा अगर तुमने नाम से संदूर लगाया तुमने मारूँगा ए मैं नहीं हो इदर, मारेगा विलोट, विलोट, विलोट अरे या तुम लोग आपस में लड़ क्यों लाए हो चलो, गामे का वक्त हो गया है विलोट, विलोट पनसरा कर लुब मैं सपता वो पारंप का लार है वरी नतामी वरी तुपाः वरी जवाहर लार है रेकुइ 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 मारो, मारो, मारो मारो, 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 मारो मारो, मारो मारो, मारो मारो, मारो कुछ हिंदी वो दुनिया को सुनाओ बंडे मां दुछ जा मुझे आजा दी ती वो गड़िया पैले ते ती, हाइज पैले ते ती, को नैं दू, को नैं दू, कैं दू भाईयों और भाईयों अभी अभी हमारे वेताज भाष्चा राष्टपती पंडी जाला नेरू अपनी नरंपत्नी कमला और अपनी बेटी इंजिरा के साथ तस्रीप्ला रहे हैं। वो अभी नमकता कानून तोर कर सचागर करेंगे। पंडी जाला नेरू जिन्नाबाद! बंडी जाला नेरू जिन्नाबाद! भाईयों और भेनों मैं अभी भी जहां आया मुझे पता चला कि आप लोग कोई द्रामा कर रहे थे पोलीस के खिलाए मुझे ये सुनके संज हुआ कि आपने ही कुछ सत्यागरी भाईयों को पोलीस बनाकर उनसे मार पीप की। मैं हरान हुआ कि हमें कुई भी ऐसा काम क्यों करना चाहिए जो हमारी अहिंसा की स्पिरिट के खिलास हो। हमें ऐसा ना करना चाहिए था। हमारे राष्टपिता महात्मा गांदी का ये जो निया सबक हमें मिला है हिंसा का चार और मुहबत से आजादी की जंग लगने का ये उस पिरिट के खिलास है। हमें कोई भी ऐसा काम नहीं करना चाहिए अपने राष्टपिता जो हमारे लीजर है इसलक्त जो हमें आजादी की जंग पर पुचा रहे हैं उन्हें भी चाहिए उनके दुख होगा। और अब तुके वक्त थोड़ा है मैं आपसे कहता हूँ कि अपने राष्टपिता के दुखम के मुताबिक मैं नमक का कानून तोड़कर सच्चा अगय करूँगा। और पॉलिस मुझे पकर में आएगी आप उससे कोई दंगा फसाद नहीं कीजिए बलके उन्हें आराम से मुझे पकर ले जाने जीचिए। बंदे मात्रम। बंदी जाहना नेरूँ इनावाद। बंदी जाहना नेरूँ इनावाद। जिनावाद। आप गिस्तार कर लिए गए। बंद करो ये जामा। राम। मां से रूटे हो बेटा। डाटा बाप ने। कुछा मां पर। पानी धल्वान पर ही बहता है न। मां, जिस दिन के मैं जवाहरलाल बना हूँ, पिता जी नाराज है। क्यों मां, क्या जवाहरलाल जी अच्छी आजमी नहीं फिर। ऐसा न कहूं मेरे लाज। जवाहरलाल तो हमारे दिलूं के राजा है। वो मां धन्य हैं, जिसने इन्हें जनम जिया था। और वो देश भागेवाल जिसके नईया के ये खिवया है। तो फिर पिता जी नाराज क्यों है मां? जवाहरलाल सरकार की दुश्मन है। और तुम्हारे पिता जी सरकार की नौत है। अच्छा, तो इसलिए मेरा खेलना, खूदना, मिलना, जुलना बन। देखो मां, ये पिता जी का अन्याय है। मैं ऐसी आग्या का पालन नहीं करूँगा। मैं शिला से मिलूँगा और जरूर मिलूँगा, मैं जा रहा हूँ। अच्छा तो कुछ खा पी लो ना, सुबी से तुमने कुछ खाया नहीं है। मां, शिला से मिले हुए चार दिन हो गए है। उसके बिना जी नहीं लगता, पहले शिला से मिलू। शिल, कुछ खाना ने मेरी बच्ची, राम को अभी बुलाई देते हैं। नहीं पिताजी, जब तक राम नहीं आएगा, कुछ नहीं खाऊँगी। वो जब तक नहीं आएगा, तब तक कुछ नहीं खाऊँगी। नहीं पिताजी। तो क्या करोगी। गांदी जी की तरह भू खर्ताल करूगी गांदी जी की तरह भू खर्ताल करूगी ओ शील की माँ अगर तुम आज जिन्ना हो थे तो ये तेरे वाला का दुख मुझे ने देखना पड़ता को जो जो रहे ये चुप गोपर रहो गोपर जी पिता जी अरे पिता जी के बच्चे घर का घर चौपट कर दिया तुन्हे कोई जवाहर लाल तो कोई गांदी देख देख भूख खर्ताल की धंकी दी जा रही है जाओ गुलालाव राम्पू नहीं तो कुमारी जी खाना नहीं खाएंगी अरे वारे गांदी वात्मा सुंसार का तो कल्यान कर रहा है लेकिन मेरा घर क्यों चौपट कर रहा है कहां जा रहे हो तुम मैं शीला के कर जा रहा हूं तो मैं मना किया गया था ना तो फिर चलो अंदर चलो जप्रासी राम के कमरे को ताला लगा कर चावी मुझे ला दो पंदी जी पंदी जी मात पहुजानी जी जी तुमा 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 में इनकलाबी अंग्रेजी सरकार के खलाफ सर उठा रहे थे सरकार अपनी ताकत के बल पर इस तूफान को रोप रही थी फरवरी उनिसार कतीश में सरकार ने पंजाब के एक शेर दिल नौजवान भगर सिंद को उसके साथियों के साथ पहांसी पे चड़ा दिया उसी साल गांधे इर्वन संधोते के बावदूद सरकार ने कांग्रस को गयर कानून करार देकर बड़े बड़े लीडरों को कैद कर लिया इस तरह घतनाए समय की लहरों में बैती चली जा रही थी नन्ना राम इन सब घतनाओं को दिल्चस्पी से देखते देखते परवान चड़ा उसका नौजवान दिल भी बगावद करना चाहता था मगर उसका दिमाग हजारों नौजवानों की तरह अंधेरे में ठोकने खा रहा था उससे अपने लिए कोई राव ना सूची थी वो क्या करे अहिंसा या हिंसा और फिर अगश्ट 1942 में मा में बंबभी जा रहा हूँ क्योँ? महा कांग्रेस का जलसा है मा देश से खिस्मत का फैसला होने वाला है मुझे मेरी पार्टी ने बलाया है जाने से पहले अपने पिता से मिलोगे भी नहीं? तुम तो जानती हो मा कि मेरा उनका रास्ता लग लगे वो टिपकी कमिश्टर है मैं एक बागी वो जिस हकूमत की दिवारों को उचा और मस्बूट बनाना चाहते है मैं उन्हें तोड़ देना चाहता हूँ चाहे उन्हें तोड़ते तोड़ते मेरे सांस की डोर ही क्यो ना तूट जाए ऐसे ना कहूं मेरे लाई तुम्हारी आँखों में आशुमा तुम्ही तो मुझे आशिरवाद दिया था कि मैं जवाहर लाल बनूँ मैं इसके नम में जवाहर लाल तो न बन सकूँगा मा लेकिन देश का इत्मामूली सिपाही ज़रूर बनूगा मुझे आशिरवाद दूँ मा कौन जी चाचा जी अम मैं विनोद देखिए पिताजी आ जा रहे हैं अच्छा तुम्हारे पिताजी आ रहे हैं बड़ी खुशी की बात है तो आज का खाना यही रहेगा कौन था विनोद उसके पिताजी आ रहे हैं हाँ एक खुशकत्म बाप कितना फर्क है उसमें और मुझ में बाप सुप्रिंटेनेंट पुलीस बेटा एसपी मैं डिप्टी कमिशनर हूँ और मेरा बेटा आवारा तुम्हारे लाग प्याद नहीं ही उसे बिगाला है वरना आज वो भी आईशी एस होता लेकिन मेरी अच्छी कुसमत कहा हूँ अच्छी तरह आप हम और वो सेट क्या नाम हो उनका सेट हिम्मत राय हाँ हाँ सेट हिम्मत राय वो भी आ रहे है वो यहां रहे है और उनकी बेटी सीला वो भी आएगी मैंने तो उन्हें बुलाया है दरसल बात यह है रिटायर हो चुका हूँ सोचता हूँ विनोत के सरपर सेरा देख लूँ सारे मुल्क में आग लगी हुई है ना जने कल क्यात होगा आप देखते जाएए पिता जी अब हकूमत का पंजा होगा और कांग्रेस की गर्दन ठीक है कांग्रेस की गर्दन कट तो सकती है जुक नहीं सकती सकती आग पर तेल का काम करेगी हकूमत बुझाएगी वो और भड़केगी हजूर, हजूर, पोलेस कप्टान सब का तेलेफ़न माफ कीजी और लो ना विलोर चाची, राम कहां गया है? इम्तिहान देने इम्तिहान देने? लेकिन वो तो इमें पास कर चुका है ये दूसरा इम्तिहान है जी येस येस वो इसी मैं विनोत को अभी देशता हूँ विनोत, और देखिये, मुझे इतला देते रहिएगा अगर मेरी जुरूनात हो तो मुझे बला लीजिएगा विनोत, मिस्टर नुवी का टेलेफ़न आया है C.I.D. ने अभी इतला दिये कुछ कर लगतिया C.I.D. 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 अपने अंग्रेद मालकों से खहना ये दौलत शिंदुस्तानियों की ची वह से वापिस लेखे C.I.D. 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 आप शोड़नों चाहिए भी जोड़ने है तुम कौन हो? हम अंग्रे सखुमत के बागी है हम सरकारी खाजारा लूटना था तुम रुचेरे हो? हम देश के चिपाई है तुम्ही हाइस के बेधना काने का कोई हग नहीं है आप हमारी मदद कर सकते है तुम चले जो यह सके मैं उमर भर तक आपका ऐसान नहीं भूनगा और नहीं हमने सकते है कौन जोट जी हाँ तुम यहाँ कैसे? अमिर सर्वे तुमसे वादा किया था कि शेशन पन लेने आऊँगा गरसल बात यह है कि इस चंड जाकूने सरकारी खाजाना लूता है इसी सलसले मुझे यहाँ तक आना परा कोई पकड़ा भी गया? हाँ, दोचार आदमी पकरेगे बाकी फिर पकल लिए जाएंगे अच्छा, मुझे आउट डबों की तलाशी लेनी है अमबाले में फिर मिलेंगे सुनो, अमबाले में तुम रांच से मिले? कैसा है वो? ऐसा ही है जैसा बच्पन में था अब तो वो भी बड़ा कोगया होगा? जी नहीं, मैं उससे नहीं मिला वो अमबाले में नहीं था यहीं में पारी में नहीं में तुम यहाख वी है तो यहाख वी है आपको वीमिन है जालो आपने मेरी जान बजाई इसका बहुत बहुत शुक्री है आप आप जाएगे कहाँ जे इसका अधी कुछ चीब नहीं किया पुलीस आपका पीछा कर रही है आप बसकर कहाँ जाएगे यही तुम्हें भी सोच रहा हूँ आप जाएगे जाएगे अबाला के नजदीग जाडी लूटी गई लूटने वारों का सदार जख्थी हुआ है आप जाएगे आप जाएगे आप परिशान मालू होते हैं मैं जानती है आपका प्यानों बजाना ही परिशानी की निशानी है आखर मैं बाप हु ना गोसक दिल ही सही ही लेकिन तर भी बाप हु एक बाप अपनी ओलाद से बहुत उम्मीदे रखता है वो अपने जिंदगी के अधूरे खौब अपनी ओलाद से पूरे वोते देखना चाता है लेकिन राम क्या हुआ राम ने कुछ किया यही तो मैं जानना चाता हूँ कि उसने क्या किया क्या राम आ देया हाँ कल आजी रात को आया ठेरो सुना है तुमने कल रात गाड़ी लूटी गई है लोटेरों का सरदार जखमी हुआ है राम भी चार दिन घर से गायब रहा है जाओ उससे पूछो कि वो चार दिन कहा रहा है मैं सही वाकिया जानना चाहता हूँ राम खूँ मा मैं गिर गया था मुच्छी चोटा गई गिर गया थे चोटा गई मा से चिपा रहे हूँ मा मैं बहुत शर्मिन दा हूँ बहुत शर्मिन दा हूँ मगर तुम पुलीस से बच कर कैसे आ गई अब क्या होगा का चिपा ओओगी तुम्हें मैं मा जब सर पर कंद बाढ़ गया है तो दर किस बात का है? मा से कफन की बात में कर रहे हूँ और फिर कहते हो दर किस बात का? ये बात मा के दिल से पूछो अब मैं क्या करूँ? तुम ते कर न करूँ, मामी यह दो चला जाओगा चले जाओगे? कहा? और तुम्हारे पिताजी को क्या कहूँगी मैं? वो सही वाकिया जानना चाहते हैं उन्हें क्या जवाब दू? तुम्हारे जखम इसका क्या करूँ? जाओँ, डॉक्तर को बुलाओँ दॉक्तर आएगा तुम्हारे पिताजी को पता चलेगा पुलिस आएगी मुक्तर माहँगा जेल पाते हैं अभी अज़गा जया जानना तुम्हार क्यों आगे? जराख दू? अब मैं क्या करीं? पाते हैं बहुत जिम्हें पुलिस जरो मैं देखते हूँ यह तु सेट हिम्हत राए और उनकी बेटी शीला शीला? हाँ शीला साथी पगली जानकी हो किसके पाँ छुए जाते हैं? सिरफ छुए हैं जानकी नहीं कितनी बड़ी हो गई है तु? हाँ बहुत बड़ी हो गई है इंसे मिलिये? आप हैं शीला देवी इसका डाक्टरी का इंतहरन देने वाली है कोई बीमार हो तो बताईए अच्छा शीला डाक्टर बनेगी इतनी इतनी थी तो हम भी इतने थे आप तो अब भी इतने थे लाला जी हाँ शाची शाम कहा है? राम हाँ राय भादर राम कहा है? उसकी मा से तुछी है भावी राम को बलाईए न? हाँ अभी बुला लाते हूं शाची मैं अभी चलनो साथ तू? नहीं नहीं तू यही खेरो शीला तुम्हे प्यानो बजाना आता है? बजपन की याद धीरे धीरे प्यार बन गई आदेख एक पुलवारी अब गुलवार बन गई हाँ दिल में बताई तू? बजपन की याद धीरे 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 यार बन गई आदेख एक पुलवारी अब गुलवारी अब गुलवार बन गई हाँ दुनिया ते जिसको हमने शिपाया था बार बार शिपाया था बार बार शिपाया था बार बार दो बात आके खोड़ों पर कित दार बन गई आदेख एक पुलवारी अब गुलवार बन गई बचपन की याद धीरे धीरे दार बन गई आदेख पुलवारी अब गुलवार बन गई चाची ताम नहीं आया अभी आता है चलिए चाह तयार है हम भी तयार है चलो सीला क्योंकि शीला आई चाची आईए भावी राम राम जुरवाज़ा खोलो ना माफ खरो शीला मुझे इस वक बहुत जोर का मुखार है शीला मैं उप नहीं सबता हूं तुम जाओ तुम्हे जोर से बुखार है सब तुम्हे नहीं जाओंगी तुम जानते हो ना मैं डॉक्टर है मैं जानता हूं देखो राम सुटी तरह से दर्वाज़ा खोल लोनी तुमे मचाती हूँ शोर कि मेरा जुम्हे नहीं सब लोगे कठी हो रहेंगे है देखो मैं मताती हूँ शोर से खोलो दर्वाज़ा रदी वान शीला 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 विला कुछ नहीं देखो दर्वाज़ा खोलो तू त्री वह मा वही बिलकुल वही आज से दस परस पहले वाले राम मेरी कलपना ने मुझे धोखा नहीं दिया और मैं कैसी हूँ राम आलम होता है मैंने तुम्हे कहीं तुम्हे कलगारी में मैं तुम्हे नहीं मिलना चाहता था मुझ पर विश्वास करो राम मैं ये राज अपने दिल की गहराईयों में छुपाकर रखूंगी मुझे तुम पर नास है तुम देश के लिए अपनी जानता की भी बाचे लगा सकते हो क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ रात के आथ से मुझे गोली लगकर शीला गोली निकलाई नहीं अभी तक जान तुम्हें खत्रे का हिसास नहीं गोली का जहे धीरी धीरी असर कर रहा है यह घंटे के अंदर गोली यह निकली तो जानते हो मैं जाती हुआ जाता के पास डॉक्टर बुलाएं तुम्हारा ओपरेशन होगा शीला डॉक्टर आएगा तो मैं पकड़ा जाओ को शीला मैंने तुहीं सोचा ही नहीं ब्रिटिश सरकार की पासी की विजए मुझे ऐसे ही मर जाने नहीं शीला ऐसे रखो ऐसे रखो राम यह क्या करूँ तुम जानते हो मैं डॉक्टर हूँ वैकरती हो तुम्हारा ओपरेशन तुम्हें मुझ पर विश्वास है तुम्हें अपने आप पर विश्वास है हाँ लेकिन ऑपरेशन दिना क्लॉरोफान की होगा सहलोगे सहलोगा अचा तुम्हें अपरेशन शुरू कर दो शीला मेरा नाम शीला नहीं है तो फिर क्या है शील याद है तुम मुझे शील केकर पुकारा करते थे मुझे मुझे पनता शीला और अब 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 शील नहीं तुम्हें शील करते तुम्हें मुझे अब शील यूम्हें अब युमS युम्हें गेह लो आज दूसरी बार तुमने मेरी जान बचाहिए, शीरा ये तुम्हार दूसरा अहसान है अच्छा जी जाओ तुमसे इस बात पूछू पूछू ओपरेशन होते वक्ट तुमने अपना सेर मेरी गोड में क्यो रखतीया था बस्यू कोई और डॉक्टर होता है तो भी तुम ऐसा ही करते ना राम अर भी राम गोपार वही या भाया, भाया, तुम आगे मैं तो समझे थे, तुम बंबाई में ग्रिस्तार कर ले गए होगे तुमने ज़िद की थी कि घ्रिस्तारी चे पहले तुम से जरूर मिलू, इसलिए चलाया अर भी राम, तुम बंबाई से बगार मिले ही चले आए मालम होता है शील, तुमने आप्रेशन किया है हां भया, राम गिर गए थे न, है ना राम और ये गोली ये शिकार खेलते खेलते गोली क्यो राम है ना खील, मैं राम के विचारों का अच्छी तरह जानता हूँ और तुम मुझे भना रही हो भया मैं जानता हूं राम कल रात गाड़ी लुटने का हाथसा तुमसे ही हुआ हिंदुस्तान छोड़ दो कनारा लगाने से अंग्रेश हिंदुस्तान छोड़ कर नहीं चला जाएगा और अगर चला भी गया तो मिल्क की जड़ने खोखली करके जाएगा मुझे तुम्हारी अहिंसा पर कोई भरोसा नहीं गुपल भी या दुश्मन से मार खाना अकलमंदी नहीं उसको माते नहीं काना ही है बिल्कुल ठीक दुश्मन को मारना ही दाना ही है येद का जवाब पत्थर पत्थर की चोट फॉलाद हो सकता है मगर निम्र्सा से होटों पर लाई ही मुस्कराहत का जवाब गाली नहीं सकता राम तुम्हारा दुश्मन शरम से गड़कर तुम्हारी मुहबत के वश में आकर खुद ही तुम्हारी कदमों में आगरेगा वो जीत तुम्हारी अमर जीत होगी उस दिन को एक हिजार साल लगेंगे गुपाल भाईया मानो लग भी जाए अहिंसा से मार पीठ कतलो खून का अंत तो हो जाएगा और तुम्हारी हिंसा की प्यास तो बुझती ही नहीं यह तुम दोनों क्या बहस में पढ़ गए भाईया राम की तबियत अच्छी नहीं उन्हें आराम करने तो अच्छा भी ना भी एक काम करो गुपाल भी अगरा बीमार नहोता तो तुमको तकलीश में देता हाँ बशर्ट के किसी को गोली मार देने का नहों नहीं सुनू दो जायं राम, दो नहीं पचाल दिया, लिकले में तो बहस में पर गया था अल्यु मुझकल बाद है वहाई आसप्टी होगर दीच नजर आते ओ राम, इनके साहत जादा मेल जल ना करो तो वह देश पात्ज्ट यह हम पलिस वाली तो पपर लेंगे किसी भेर अच्छा है राम, तुम्हें चला, बैठो लो गॉपाल भीया, नहीं विनोर, तुमारे घरपे मिले, जल भी क्या है, चलते हैं, देखो गॉपाल भीया, मेरे किताब का ख्याल रटना चाब, किताब, कैसी किताब, और सना, विनोर, याद है जब हम सब चोटे थी, तो एक दु वो बच्पन भी खूब था, काश वो दिन लौता है, राम, तुम्हा चेहरा क्यों फिला पादा है, तब ये ठीक है न, बुखार है न, पहले आप, पहले आप, क्यो राम, अरे, तुम तो बहुत बड़े होगे, तुम तो हमको मिलने वाको आने वाले से, और फिर आएनी त अरे, तब कुछ चले रहा है, कैसे हो राम, नमस्ते आजरी, हाथ हो क्या हुआ, कुछ नहीं चोट आ गई थी मुझे राम, अरे, तब तो मेरी शीला के ठीक कर दिया होगा, एक दिन मेरी कार में एक्सिडेंट हो गया, और मेरी कमल चोट गया, लेकिन शीला कार के अंदर ब तब ही तो चेहरा भी तरजर पर गया है, क्यों शीला, अरे भाई, चोट लगने से खून नहीं बैगा, तो क्या पानी निकल आएगा, में, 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 लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि खून निकला कैसे, क्यों शीला, पिनोज, राम की तबियत अच्छी नहीं, उसे आराम की दुरूरत है, चलो चलें, आदेखो राम, आज तुम घर से बाहर नहीं निकलना, समझे, मालूम है तुम्हे, कर राप गारी लूटने के हार्से में, एक डाको पुलिस की गोली से जख्मी हो गया था, हाँ, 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 और पुलिस उसकी तराश कर रही है, कहीं धोखे म तुम पकरे गए, तो खाम अफाद चाचा जी पर रिजाम आएगा, कि उन्होंने गुनागार को पना दे रखी है, पकवाद बन करो, चलो धर चले, तो क्या ये सच है, क्या, गाली लूटने और गोली लगने का वाकिया, अगर हो भी तो क्या होगा, अगर हो भी तो क्या होगा, क्या होगा, पुलिस आएगी, हकर्जा पहनाएगी, जेल जाओगे, पांसी की सजा होगी, तुमने गाली लूटी है, आदम मारे है, तुमें प तुम जैसे नलाइक बेटे का मर जाना ही अच्छा है अब भी मैं तुम्हें बचा सकता हूँ मौक्व मुझसे निकाल सकता हूँ तुम माफी मांग लो तुम माफी नहीं मागोगे ये मुझसे नहीं होगा पिदा जी तु निकल जाओ यहां से पेशतर इसके के पुलीस आये वो मेरे के समय तुम्हें हत्पणिया पेनाए तुम यहां से चले जाओ जो आग गिया पिता जी अच्छा तु पिता जी आग गिया जिंदगी रही ते फिर दर्शन करूँगा मैंने सब कुछ सुन लिया है राम मुझे तुमसे यही उमीद दी मैं खुश हूँ मुझे आशिरवाद तुमा इस शुर तुमानी रक्षा करे और्या queda उसकी हुँ तुमा Chung मैं आवए converts काना वसे तुमाकर को मैंने सुना सब रे आश से दुमानी का मैंनामी यही कर्वाद यह को सब दुमारी विलोट, ये कंगन तो बहुत अच्छा है, सच, तुम्हें पसंद है, हाँ, सीला, मैं कितना खुशकिसमत हूँ, अच्छा, हाँ, सीला, मेरे और तुम्हारे पिता, निके हमारी मंगने की बात जीत कर रहे है, सीला, सिर्क तुम्हारे हाँ के देरे, मेरी एक बात मानोंगे, विलोट, जरूर, देखो, फिर पीछे बदल नहीं जाना, तुम कहो, तुम्हें जहार तक खालू, बस बस, इतनी क्रिपा जरूर कर डालो, ये जो, पैसे मैं देती हूँ, थोड़ा जहर खालो, तुम्हारे लिए काफी होगा, शीला, उससे कड़कर बात मत करो, ये रोबब में दफ्तर में दिखाना, तुम क्या समझते में अपना जीवन तुम जैसे देश द्रोही के हवाले कर दूँगी, शूरच देखी आएने में, शीला, तुम मेरी शिराफत का ना जायस पादा उठा रही हो, तुम मेरी शिराफत, बा ये गुली राम को फिरस्टार कराएगी, और ये कंगन तुन्हें पहनना होगा राम, तुम यहां बेटा, मैं गोपाल वहिया से मिलने आए था, मकर बीमारी की हालत में तुम घर से काशे निकल पड़े? समझा, मैं राय बहादर के विचारों को अच्छी तरह जानता हूँ, राम, तुम चुप रह सकते हो, मगर मैं नहीं, राय बहादर मेरे भाई की तरह है, आज शाम को वो हमारे घर आ रहे हैं, मैं उनसे बात करूँगा, तुम भी आना राम, हमारी खुशी में शामिल होना ह आपकी खुशी, हाँ, हाँ, शायद आज शाम को सीला और उविनोद की मंगनी होगी आउंगा, जरूर आउंगा, अच्छा आउंगा तुम जाम! जाम! कोई कमरा खाली है? जी हाँ, आपका नाम? Mr. and Mrs. Deepak शामू, इन्हें उपर के कमरे में ले जो तुमने मुझे यहाँ लाकर छोजिये तुम्हारा एक और एसान है अब तुम जाओ तुम्हें इस हालत में छोड़कर चरी जाओ? हाँ क्यो? तुम्हारे घर की लोग तुम्हारी वापत क्या सोचेंगे? तुम मेरी फिकर न करो ऐसी न करो आज शाम को तुम्हारी विनोद से मंगनी होने वाली है तुम घर पर न होगी कितनी बाते होगी कितनी बद्नामी होगी तुम्हें अपनी इसद का डर नहीं मुझे तो है तुम्हारी इसद? हाँ तुम चले जाओ यहां से तुम्हारा मेरा क्या साथ है मैं एक बागी हूँ, पानू उनकी नजरों में एक मुझरिम हूँ, मेरी जिंदगी और मौत में की खनूम का फादला है, विनोद एक बड़ा सरकारी अफसर है, तुम एक दौलत मन की लड़की हो, तुम दोनों करिष्टा, तुम, चली जाओ यहां से, शीला, चली जाओ, बहाना है, तुम यहां रहने के लिए बहाने की ज़रूरत है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, शीला, मुझे तुम्हारा सारा नहीं चाहिए, क्या हुआ मुझे मैं अच्छा बला हूँ, बोल सकता हूँ, मैं चल सकता हूँ, मैं फिर सकता हूँ, मैं, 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 मैं प्रेहें व्रेहें तुम चली गई शील तुम चली गई शील मुझे यहाँ अकेला छोड़ पर चली गई क्या यही था तुहारा प्यार काश तुम न जाती मुझसे लणती जखरती मेरा मुँ बंद कर देती वापस आजाओ शील जहां दी हो वापस आजाओ लेकिन तुम वापस नहीं हो मैना खुद ही थे तुम्हे ठुकराया था मुझे गलत मत्सौईता शील मैं तुम से महबत करता हूँ तुम मेरी देवी हो मैं अपके आखरी सास तक तुम्हे पूजा बतर होगा मैं वापस वापस आजा हो भापस आजाओ प्लॉज़ गल्ट एक अजाओ मैं अबहां शील मैं पूल भापस आए राम शील तुम मेरे हो राम तुम मेरे हो और तुम शील मैं तो तुम्हारी हो राम मेरा खेल है गुपाल भी या पुल तक पहुच पहूंगे कुछ और बातें करो राम कुछ और बातें करो वो लोड़ गया मैं वो ते गुपर भी यह वक्त नहीं पहुचे कौन हो तुम? एक शरीफ इंदुस्तानी यहां क्या कर रहा हो? कुछ नहीं कुछ नहीं? लिजाओ उसे थाने चलो तुम मेरे साथ तुमारा नाम? गुपाल तुम होगा क्या करने कहते? यहीं सेर करने गया था रात का बारा बजे देखो विनोथ तुम्हारे आदमी मुझे पुल उडाने के जुरू में गिपतार करके लाए तो आप भा क्या करने गयते? यहीं साइद राम की किताब देने गये होंगे लेकिन विनोथ तुम तो जानते हो कि मैं एहंसावादी हूँ तुम जानता हूँ तो फिर आग रात आप को यह रहना होगा कल देखा जाएगा तुम से एक बात पूछो पूछो तुम्हें दोनों में से कौन ज्यादा प्यारा है? देश या मैं? देश मेरा फर्द है तुम मेरी जिंदकी हो जिंदकी और फर्द एक दूसरे से अलग अलग नहीं किए जा सकेशे राम तुमने ये कहकर आने वाले जुदाई के दिनों को कितना संदर बना जिया है मैं हस्ते हस्ते तुम्हारा इंतजार करूँगी कल देश आजाद होगा तेश के लिए कुर्बानिया जो तुम छिप छिप कर करोगे कल दुनिया को मालूम होगी और जब तुम अपने साथ्यों के साथ तेश के आजादी की जंग जीत कर आओगे तो लोग जोश में आकर तुम्हें अपने कंदों पर उठा लेंगे तुम्हारी जेजेकार की नारे लगाएंगे और तुम्हारे गले में फूलों के हार बनाएंगे तब मैं भी एक कुने में खड़ी फूलों का हार लिए तुम्हारी राह देख रही होंगी तुम्हारा शानदार जिलूस मेरे पार से गुज़ेगा मैं आगे बढ़कर तुम्हारे कल्य में भूलों का हार डाल दूंगी और कहूंगी मेरे देखता तुम आ गए और तुम्हे इतने फुरसत भी नहोगी कि मेरी तरफ एक आउख उठा कर देख सको और अगर मैं लडाई से वापस ना सका तो शील एजा लगो खुराम एजा लगो हो शील ना सूरज निकलाया है शील अब तुम्हे जाना चाहिए लेकिन जाने कुछी नहीं चाहता जाना तो होगा ही शील मगर तुम्हारी जिदाए हम जुदा नहीं हो रहे हमारी आत्मा एक हो चुकी है वक्त पर फासला हमें एक दूसरे से जुदा नहीं कर सकता तुम जाओ शील जाओ शील जाओ अच्छा रहा ले ले लेए bs घाओ जाओ जाओ रो नहीं, शील, रो नहीं, मैं हर वक्त तुम्हारे साथ रोंगा, दिन को याद बनकर, रात को सपन बनकर, तुम जब भी मुझे याद करोगी, मेरे सांस की आवाज तुम्हें सुनाई देगे, शील, अब हदो, शील, अब हदो, अब जाओ शी, अब जाओ, शील, अब जाओ, दाक्तर साहब, बीमार का हाल कैसा है, लीजिए, पैसे मैं देता हूँ, अब जहर आप खा लीजिए, माबाप की इज़त का ख्याल भूल कर एक शरीफ धर की लड़की, रात पर घर से खाइब रहे, उसके लिए जहर खाले नहीं अच्छा है, सुनिये तो, आप उपर जा रही है, बिटा जी से कह दीजिएगा, गौपाल भाईया गिरफतार कर लिए गए, यह सुनकर उन्हें दुख नहीं होगा, यह उनकी पहली नहीं, चौथी गिरफतारी है, होगी, लेकिन इस बार जुर्म नहायत संगीन है, जी, दरिया पर से पुल उड़ाया है उन्हें, वहां से रेल गुदरती है, जंगी कामों में सखत रुकावट है इस पुल का उन्ना, जानती है, इसकी सबा क्या होगी, मौत, लेकिन भाईया तो आहिंसा के पुजारी है, वो तो आहिंसा को नहीं मानते, वो बेगुना है, वो बेगुना है या नहीं, इसका फैसला अदालब करेगी, मेरा जो फर्ज था, मैंने अदा कर दिया, हाँ, मैं अभी उन्हें छोड़ सकता हूँ, अच्छा यह बताईए, एककल राम और आप इकठे रहे थे न, तो राम कहा है, मुझे नहीं मानू, मुझे नहीं मानू, देप्टि साहब, देखा मेरी संतान का हाल, गोपाल अभी तक नहीं आया है, आजा गलाला जी, घबरानी की क्या बात है, नहीं डेप्टि साहब, वो पकड़ा गया होगा, हाँ चाचा जी, गोपाल भाईया पकल लिये गए, कब, खल आपको, देखा देप्टि साहब, वो जेल को घर और घर को जेल समझता है, देप्टि साहब, गादी महत्मा संसार का तो कल्यांग कर रहा है, लेकिन मेरा घर चौपट कर रहा है, क्या हुए लाला जी, ये गोपाल की पहली गिरफ तारी एक नहायत संगिन जुर्म पर हुई है, पिता जी, कर जब रेल वेपल उड़ाया गया था, गोपाल भीया वहां मौझूद थे, ना मुम्किन, वो हिंसा को नहीं मानता, ये तो मैं नहीं जानता हूँ, लेकिन इतना जरूर जानता हूँ, कि कल वो उसी जगा पर पाय जानता हूँ, मगर मैं ऐसा क्यों करो पिता जी, हमारे लिए बेटा, शीला के लिए, आपने क्या किया है मेरे लिए, शीला ने क्या किया है मेरे लिए, आखिर तुम चाहते क्या हो इनसे, बैद भी माफो पिता जी, मैं चाहता हूँ शीला मुझ से शाड़ी कर ले, मगर इ प्रवालो, उसी के मनाने के लिए तो सब कुछ कर रहा हूँ, खुशामन दोर में तो से नहीं मानी, इसलिए जोरा आजमाई करनी परी, गोपाल भाईया को अब भी मैं छोड़ सकता हूँ, अगर शीला मुझसे शादी करे तो, वरना हो सकता है, एक दिन गोपाल भाईया ये घर आपका नहीं, मेरा ही, खैर, आपने पाल पोस्कर बढ़ा किया है, एस पी बनवाया है, इस इससान के वदले मैं यहां से चला जाता हूँ, विनोट, ठेहरो, देप्ति साथ, आप दोनों के जगरे में मेरा बे गुना बेटा फासी चल जाएगा, विनोट, मैं शुल देखी चाचादी, आगर सिला मान गई, तो साधी भी आधी होगी, मुझे लगनवन पर कोई इतकाद महीं, बेटी, मैंने सब कुछ सुन दिया है, पिताजी, भाया जिन्दा रहेगा, तुम मुझे साधी करना चाहते हो न, अहां, और तो कुछ नहीं, तुम्हें मुझे साधी कर ली, मुझे सब कुछ मिल गया, शील, शील, तू रो रही है, क्यों, तूने तो त्याग किया है न, फिर रोती क्यों है, बलिदान तो हंसाद कर किया जाता है, जान, जब तुम ते इश्की आजादी की जन जीत कराओगे, तो लोग चोश में आकर तुम्हें अपने कंदों पर उठालेंगे, तुम्हारी जह जहकार की नारे लगाएंगे, तुम्हें फूलों के हार पेनाएंगे, तब मैं भी एकोने में घरी, फूलों का हार लिए तुम्हारी राह देख रही हूँगे, और कहूंगे, मेरे देवना, तुम आ गए, तुम आ गए, तुम आ गए, तुम्हेंगे, शील, होसना करो मेरी बच्चे, आ गए, गोपाव, सुनो, तुम्हारी बहन तुम्हें तुम्हें तुम्हें, नहीं, ये मेरी बहन नहीं, मेरी बेहन एक देश्टरोही के साथ शादी नहीं कर सकती कौन है पहचानों तो कौन है बोलो क्या है दर्वाजा खोलो दर्वाजा खोलो नो शील मुझे शील ना कहो मैं तुम्हारे मुझे कोई भी प्यार कर लफ्स नहीं सुनना चाहती अजीब बात है इस सुहा की रात है जंग की रात दुलहन अंगल दूलहा बाहर देखो शीला तुम मेरी इस्तरी हो मैं तुम्हारा पती हूँ तुम्हारा मुझे शादी की है मेरा तुम्हारा पूरा हक है तुम्हारा मुझे पर कोई हक नहीं मैंने तुम्हें शादी का भचन अब तुम चले जाओ यहां से अच्छा, यह बात है सुनो शीला, मुझे घुस्तारा दिलाओ दर्वादा खोलो, खोलो दर्वादा नहीं मैं को खुलना, खोलो शीला, दर्वादा खोलो सुनो विनोथ, तुम्हारा और मेरा रिष्टा सिर्फ इतना है कि दुनिया की नजरों में तुम मेरे पती हो और मेरे लिए इस से जादा कुछ भी नहीं कि मैने मजबूर होकर तुम से शादी की है तुमने मुझे खरीदा है, तुमें खरीदी हुए चीज़ से प्यार ना मिलेगा और अगर तुमने जबरदस्ती की तुमें आप महत्या कर लूँगी तो सुनो शीला, मैं भी कह देता हूँ जिस तरह तुमने मेरे शादी की है उसी तरह तुम एक दिन अपने आप को मेरे हवाले कर दोगी मुझ में इतना सब्र है कि मैं इस दिन का अज़ार कर सकूँ वो दिन कभी ना आएगा देखा जाएगा झाल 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 जिए, तुम जप्पी मुझे याद करोगी, मेरे सांस की आवास्ति में सुनाई देगी अपदीर की आंधी, ऐसी चली, कर्ष्टी से की मारा छूट गया वेरा सहारा दिन को था, हर वो भी सहारा तूट गया उजड़ा, तुमी का चम है, हम सहार तूँ, कहां है, हम सहार तूँ, कहां दो दिल ने खड़कर रादा, खत्मों पे खत्में तहगए कैसे मिलू तूँ से कजंग है, हम सहार तूँ, कहां है, हम सहार तूँ, कहां ख़र वो मुलाकाते गए, वो प्यार की बाते गए तूँ, कहां तूँ, कहां तूँ, कहां अपना मैं किसु खेत हूँ, जिनरात मैं रो, ती दुखू जाकी मैं ही दिल की दिलंग खर्षां कहां अरुखूं, कहां खर्षां कहां आजना, आजना, आजना राई, बन्दे मातुछ बन्दे मातुछ गुरुदेव कहा है? चलिए आपको लेए चलो गुरुदेव, रम कसी जर्बा काम जाब रहा है? बन्दे मातुछ गुरुदेव बन्दे मातुछ राम, तुम आ गए? मैं तुम्हारा इंकदार कर रहा था कमला, राम आगया है, तुम कल पार्टी की मीटिंग बलाओ ये है तैसीर और ये है पक्की सबक और ये है गाओं यहां पर कोई रेल नहीं आती अगर इस सबक को तबाह कर दिया जाए तो ब्रिटिश गवर्मेंट को फोजें भेजने के लिए कोई रास्ता नहीं रह जाता मेरी राए ये है कि आजादी की जंग यहां से शुरू की जाए आप लोगों क्या राए है मेरा ख्याल है आप ठीक कहते हैं गुरूजी तो आप सवाल यह है कि लड़ाई की कमान किसके हवाले की जाए गाम इधर आओ मुझे तुमारी हिम्मत और दिलेरी पर पूरा फरुसा है इसलिए मैं लड़ाई की कमान को तुम्हारे हवाले करता हूँ मुझे यकीन है सारे साथी मेरी राय का पास करते हुए तुम्हारे वफादार रहेंगे हम वादा करते हैं गुरूदेव हम राम के वफादार रहेंगे तो राम, अब इस झंडे की इज़त तुम्हारे हवाले है, इस झंडे पर चहीदों के खून से हिंदोस्तान की तारीख लिखी हुई है, ये मामूली कपड़ा और उस पर फैले वे रंग, जब आपस में मिल जाते हैं, तो एक ओम की शान, एक देश की आवास, और करोन इंसान इस झानवाले बाग की दीवारे शहीदों के खून से रंगीन हो गई, ये झंडा ले जाता रहा, ये झंडा जो हमारे देश की आदादी का निशान है, हमें भी गाउ गाउ ले जाना है, राम, इस झंडे को सामने के लिए लोहे का दिल और फौलात के हाथ होने चाहिए, ज जिन्दाबाद नहीं गुर्देव, ये तरंगा जिन्दाबाद, देश जिन्दाबाद, अरादी की जंग जिन्दाबाद, इंकिलाब जिन्दाबाद, इंकिलाब जिन्दाबाद, इंकिलाब जिन्दाबाद, इंकिलाब जिन्दाबाद, इंकिलाब जिन्दाबाद, इंकि बतन की राह में बतन के नोजवां शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवां शहीद हो शहीद तेरी मौद ही तेरे वतन की जिन्दगी तेरे लहू से जाग उठेगी इस चमन की जिन्दगी तेरे लवु से जाब उठेगी इस चमन की जिंदधी खिलेंगे फूल उस जगा पे तू जहां शहीद हो चिलेंगे फूल उस जगा पे तू जहां शहीद हो गुलाम उठ वतन के दुश्मनों से इंतकाम ले इन अपने दौनों बागुओं से खंजरों कतामे जमन के वास्ते जमन के बाहु बाहु शहीद हो वतन की राह में वतन के नौजवा शहीद हो वतन की राह में वतन के नौजवा शहीद हो पहाड तक भी कापने लगें तेरे जुनून से तु आसमा पे इनकिलाब लिख दे अपने खून से जमी नहीं तेरा बतन है आसमा शहीद हो वतन की राह में वतन के नौजवा शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवां से ही हो अब यह में और आगे बढ़ना है एक ताकत्वर दुष्मन का मुखदा करना है हमें असर लगना है और पूरे देश को आदाज करना है हमें एक इंकलाब लाना है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ गोपाल भीया राम से नहीं एक अहिंसावादी हिंसक से पूछ रहा है पूछिए आपकी छोटी सी काम्याबी से मैं खुछ जरूर हूँ मैं आपसे पूछता हूँ कि क्या हमारी आजादी का काफला खुन के भरे हुए रास्ते से गुदरेगा क्या हमारी आजादी का शानदार महल लाशों पर खड़ा किया जाएगा तो इंकलाब कोई खुन के बरिदान के बगएर काम्याब नहीं हुआ और लेकिन महात्मा गांधी ने हमको एक नई रहा दिखाई है दुश्मन को भी महबत और प्यार से जीतना अहिंसा के हत्यार से लड़ाई बेशक दूसरे मुलकों में इंकलाब बगएर खुन के काम्याब नहीं हुआ लेकिन हमें तारीफ को दोहराना नहीं उसमें एक नया वर्द बढ़ाना है हमें दुश्मन के जिसम के टुकडे टुकडे नहीं करने उनके दिल बदलने आप लोग अभी सोची रहे हैं इंकलाब कभी नहीं सोचता इंकलाब एक रशूर का हमता है तल्वार का बदला तल्वार और खून का बदला खून इंहे कुछ मत कहो विलावाद! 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 आज नहां गई जाएगो बालुए? ग्राम्सुनार का काम करद करते आ पहुचा राम! वाई आई आई! विलावाद! विलावाद! आज तुमें औहिंसा दे नफरत महातमा गांधी केटल सच्छाई से वहर है और अपनी हिंसा की शक्ती पर पूरा ब्रोस है लेकिन याद रखो राम वनिश के होन से रंगी हुई जीत असल में सभीता और इंसानियत की सबसे बड़ी शिकर्स है एक ना एक दिन ना सिर्फ तुम्हें बलके सारी दुनिया को महात्मा गांधी के असूलों को मानना ही पड़ेगा जब तुम देश की आजादे की जम जीत कराऊंगे तो लोग तुम्हारी जयदेकार किनारे लगाएंगे तो मैं भी एकोने में खड़ी फूलों का हाट लिए तुम्हारी राह देख रहे होंगे राम क्या सोच रहे थे कुछ नहीं भाईया कुछ तो है घर में सब कैसे हैं भाईया अच्छे है सब अच्छे सब अच्छे मुझे याद करते हैं कभी हाँ क्या कहते है तुम्हारी तारीफ करते हैं और पिता जी कहते हैं कि राम बहुत बहादुर है और वो मौत से नहीं डरता और शील क्या कहते है भाईया भाईया शील क्या कहते है शील के कहने ना कहने से क्या होता है तुम शौलों के बीट खड़े हो राम तुम्हारे आगे लाखों इनसानों की आजादी जिन्दगी और सुक दुख का सवाल है तुम्हारी जिम्मेदारी के बोज के आगे शीला की बाते और विचार क्या हकीकत रखते है उसकी बाते मुझे ठहरत देती हैं, उसके विचार मेरा सहारा है, वो मेरे एरादों की गुवत है, मेरी आत्मा है, वो एक ऐसा दिया है, जिसकी लौँ से मेरी निराश और तारीक घड़ियां जग मगावकती हैं, उसके बगएर मेरे कदो नहीं उठेंगे भाईया, मैं खो ज उसने विचार से शादी कर लिए जूटे हो, तुमने जूट कहा है, तुटी को जूटे हो जूटे हो राम, तुम इन बातों से बहुत बलंद हो, तुमें हिम्मत नहीं हाननी चाहिए, होसला रखो जूटे हो, तुमस होके जूटे कर सुटे हो जूट जूटे है तुमना जूटे हो जूटे जूटे है गुपाल भया, आप भी मेरे आने तकDINGssen के पास रह viral ha आपने जो कहा है मैँ वथ आखोगा հहे प्रेसे के का है मैं भी आखोगा गुपाल भया, मैं भी आखोगा अर बाज़ा राफो में भी तो आखोगा आना है तो आजाओ, गर अभी ना आओगे हम तुम को ना पाएंगे, तुम हम को ना पाओगे हम तुम को ना पाएंगे, तुम हम को ना पाओगे ये दूल मही क्या पंग है ये दूल मही क्या पंग है परपास नाजी मेरे क्या ये बिस कमपो का तुम भूल भी जाओगे क्या ये बिस कमपो का तुम भूल भी जाओगे याइन की कसंखा बूलोगा नातू हमको या इसका करो बात अब जाद ना आओगे या इसका करो बात अब जाद ना आओगे होना है तो जाओ तक हम की ना आओगे हम तुम को ना पाएंगे तुम हम को ना पाएंगे है तुम हम को ना पाएंगे हाण हो रही होगी आज मैं दोरे पर नहीं गया तुम? मेरे कहने से आया ने खिर की खुली रखी तुम घर में कोई नहीं बलो और तुम क्या करोगी? मैं खिर किसे गिर कर अपनी जान दे दूगी किसे कुछ अपनी जान दे दूगी? शीला का सरुमोट किसी में बता? हुआाँ शीला कंपनी जान दे दूखज में को धगर। शीला उपनी का देए शीला उपनी के दूखज arrangements किसे में जान देताल में कि रहे खिर किला में जान किया है जोड़ा मुझे, जोड़ी तो मैं चीफिती हूँ, जोड़ा क्या बात है बगू? जी हूँ पिचा जी, हम तो मजार कर रहे थे विनोज, तुन तो दौरे बे जाने वाले थे न? जी, बस अच्छे, तो मजार करने के लिए दौरे बे नहीं गए उड़ा विलोज, तुम्हारे का गद थे? अरे, ये तो रामी का गद है मालू होता, रामी हाँ आया है लेकिन इन आया कहा थे? रामी हाँ आया था यह हो उसी पाओ के निशान, उस हो उसी रास्ती आया होगा यह कागज राम के खुषिया ठिकाने के शुक्री है चंद ही दिनों में राम के ठिकाने पर हमला करता हूँ, फिर देखना क्या होता है बुरु देख, बुरु देख, अंगराब क्या है तो अली इसको हमारे शिखाना का पने चल गया गुरु देख, वह हमले करी आ रही है तो अच्छा राम साहँ अच्छा राम साहँ ब्लको टीज थे आज देखना है आज साब आज देखना है आर साहँ तुरु बत नाना ये वह अं धकती आज साब अजग में वे नोट? वे नोट को? कुछ में हैदर सिंग जे साप अपनी बंदुखे तियार कर लो अचा क्लाप छूट करो! हमदा करो! हमदा करो हुट रग वे रिन्ध ऑुरू करो अवर पाट तुझ तुब नो फ़ी तुब जवरो के? जवरो के? इसमतुमे यच्यों नो जवरो? जवरो? आदा तुब जवरो उस्ताथ कर दो कि जड़ा जड़ा जो राव मुझे बाफ कर दो, मैं तुम होए बहुत पुराना दोस्तू वो भी मेरे दोस्ते विनोध जिनके लगू में तुम्हारे हाथ रंगे हुए है तो मारो जल्दी, लो मारो इससे परहे तुम्हे ये बताना होगा विनोध किस खच्चाना ने बताया है शीला ने शीला ने यसे हमारा पता कैसे वालिव हूआ तुम्हे बूल से अप्ने खुविया खिखाने के कागल आ हमारे घर में गिरा दिये थे वो सीला दे मुझे दे दिये हाँ वो तुम से शादी करने के बाद मेरी किरफतारी भी चाहती है हाँ, हाँ उसे तुम से महबबत है नहींद हाँ, हाँ इस महबबत को भी उजड़ना था तेयार हो जाओ विनूद राम, तुम शिर्या से महबबत करते हो तुम उसका सुहाग नहीं छीन सकते है राम, राम जाओ विनूद चले जाओ यहाँ से जाओ मैं तुमें नहीं वाट जाओ मैं इसका सुहाग नहीं छीनता विनूद चले जाओ मरी नजाओ से दूर हो जाओ मरी नजाओ से दूर हो जाओ चले जो यहोर से, चले जो यहोर से, चले जो यहोर से, मालूम होता है, हम खत्रे से निकल आए, तो मैराम को सिगल दूँ, हाँ दे दूँ मेरा ख्यालत दे, और खत्रे के हद के बाहर निकल चुका होगा, और हमें भी चले चलना चाहिए, जैसी आपकी मर्जी, अच्छा तो चलो चले, आप यहाँ, आप यहाँ, आप तो हैंसा की पुजारी थे, मैं, छूट, मिनोष, मिनोष, इनन ले आओ, गुरु जी को बचाने के लिए, तुम अपने बाप पर भी हाथ उठान से द्रेज नहीं करोगे, नहीं, यह सब मेरी ही गलती से हुआ, और मुझी को यह सब ठीक भी करना होगा, गुरु जी को जैल से निकाल दाना मेरा खिमा, तो जैल और और राम, हो सकता है कि तुम अपने बाप के खर से नाकाम लोटो, तो फिर तुम शीला के खर जाना, उस पर दबाओ डालना, और कमला, तुमें नर्स बनकर शीला के खर जाना होगा, गुरु जी को बचाने के लिए, हमने अपनी जान पर भी खेल जाना होगा, जानते हो ना, हकूमत में तुमारी गरफ्तारी के लिए दसदार रोतरे नाम रखे हैं, जानता हूँ, तो तुम ये कहना चाहते हो, कि माबाप की महबबत तुमें यहां खीत लाई, जी नहीं, मुझे मेरा फर्ज यहां लाई, तुम्हारा फर्ज? माबाप के लिए भी तुम्हारा कुछ फर्ज है, है, मगर मेरा और आपका रास्ता अलग अलग है, पिदाजी, राम, तुम अपना रास्ता छोड़ दो, मैं तुम्हें अब भी बचा सकता हूँ, आप मुझे बचा सकते हैं, हाँ, तो आप गुरु जी और गोपाल भीया को भी रहा कर सकते हैं, शायद उनको रहा कर देता, लेकिन अब नहीं करूँगा, क्यों? उन्होंने मेरा बेटा मुझसे चीना, उन्होंने तुम्हें गुमराह किया, उन्होंने मुझे गुमराह नहीं किया पिताजी, मुझे गुमराही से बचाया है, एक दिन आएगा जब आपको अपनी गल्ती का हिसास होगा, तुम्हारा ये दावा है? जी, तभी मैं नहीं छोड़ूँगा, तो फिर मुझे डर है पिताजी, कि मेरी पार्टी का हुपन, और मेरा असून मुझे मजबूर न कर दी, कि मैं, कि मैं आपको जान से मार डानूँ, तो तुम मुझे जान से मारोगे? वेटा बाप की जान लेगा? नहां, मुझे बहुत खुशी होई, कि तुम अपने उसून के लिए अपने बाप की जान ले सकते हो, तुम्हें भी सुनकर खुशी होगी, कि तुम्हारा बाप भी अपने उसून के लिए, तुम्हें फांसी की तख्ते पिछवा सकता है। वाक फिर्फ इतना है पिरजी, कि आपका रसूल सरकार के लिए है, और मेरा देश के लिए। देश? इस नारे ने बहुत से लोग उनको बरबाद कर दिया। और उनमें तुम भी हो। देश के लिए किसने क्या किया। सब अपने लिए करते हैं। फुलों के हार पहनायजाते हैं। जय हाँ, अकड़ियां भी पहनाई जाती है बर्ष किसलों पर नंगे बदन भी लिटाया जाता है गले में फांसी कफंदा भी डाला जाता है खैर जाने दीजिए मैं आपसे अपने सवाल का जवाब चाहता हूँ आप मेरे गुरुजी और गुपाल भीया को रहा करेंगे या नहीं नहीं मैं धंकियों से डरने वाला नहीं राम मैं जिस कुर्सी पर बैठा हूँ उसकी इज़त बचाना भी जानता हूँ मैंने तुम जैसे सेखलो बागियों के सर कुछले है इससे पहले कि मैं कानून को अरकर दूँ चले जाओ जहां से राम कौन था अरे अब किससे बाते तरहे थे आवाज तो मेरे राम की मानू होजी थी कहा है राम कोई मही नहां थो कोई नहीं यह मेरे भूल थी मेरा मरम था देख लिया अपनी मा को हमें यह सुक दिया है तुमारी देश्भक्ती ने आपने एक ही मा को रोती देखा है पिदाची हकूमत के पन्ये में तलकती हुई लाख हमाओ को रोती नहीं देखा अभे और डाच्ची और डाच्ची आप दवा पी रिजी तुम क्या समझतियों में दवा पीकर अच्छी हो जाओंगी मर्ज क्या है दवा क्या चाहिए कोई नहीं जानता कोई नहीं पूछता कोई पूछता बताएंगे तुमने कभी किसी से प्रेम किया है नहीं तो तुम क्या समझोगी किसी की सूरत देखना मेरा इलाज है किसी की बाते सुनना मेरी दवा है मगर कौन जाने वो कहा है आप उन्हें पुकारिये शायद वो आ जाए उन्हें पुकारते पुकारते तो मेरा यहाल हो गया है एक बार फिर पुकारिये वो कहीं भी हो जरूर आ जाएंगे सच अगर बिना बिमारी में क्या हाल हो गया है वो पुझे पहचान सकेंगे वो आपकी आवास तो पहचान लेंगे हाँ तो तुम तुम यह रोशनी बंद कर दो वो सिर्फ मेरी आवास सुने मुझे देखे नहीं आजा बितरती बाल मा कोई रो रो पुकारे मैं तो बिसारू जालमा मेरा दिल न बिसारे आजा बितरती बाल मा कोई जो रो पुकारे मेरे दुनिया बसकर खुजड गई उजड गई गुल गुल थे गुल गुल थे गुल गुल थे मैं फूल उप बिठड गई बिठड गई तक जीर ने आकर लूट लिये करमान हमारी मैं तो बिसारू जालम हो मेरा दिल न बिसारे बरबाद हु मैं बरबाद है दिल तो जाने वाले फिर आमिल फिर आमिल मेरे दिल की न बियो जाए की फिर आमिल हर दरत के तिरी एक खलक को मैं बिचारे मैं तो बिसारू जालम हो मेरा दिल न बिसारे आया पे दर दे बालम हो कोई रो रो पुकारे मैं दो दिन की महमान पिया मैं दो दिन की महमान पिया मुह छोड़ चले है चान पिया मुह छोड़ चले है चान पिया चान पिया मैं घुनता कि तु तु कान पिया है दीब तु बन के साब रहे खैवजान हमारे मैं तो बिसार हूँ जालमा मेरा दिल न बिठारे आया के दर दे बालमा कोई रो रो पुकारे आया, आया राम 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 शील तुम जब भी मज़े याद करो मेरे सांस की आवाज तुम्हे सुनाई देगी क्या युस अपने है नहीं नहीं मैं तुम्हे देख सकती हूँ राम मैं तुम्हे चूँ सकती हूँ राम मुझे यकीन था तुम होगे राम देखो राम तुम्हारी जुदाई में मेरा क्या हाल हो गया है मेरी आखों में हलके बढ़ गई है मेरा मुझ पीला हो गया है बोलो राम तुम चुप क्यों हो देखो देखो मैं तुम्हारी शील हूँ तुमने मुझे पहचाना नहीं पहचाना तू, पर बहुत देर में, मैं पत्थर की मूर्थी को देवी समझता रहा, कांटे को फूल समझता रहा, तुम्हारे फरेव को मुहबबत समझता रहा. यह तुम क्या कहने हो? हाँ, शीला, बहुत देर हुई मुझे तुम्हें पहचानने में, बड़ी भूल हुई मुझ से, और इस भूल में मैं अपनों सब कुछ खो गएठा, लेकिन अब मैं होश में हूँ, तुम्हारी आँखों के हलके और तुम्हारे सूखे वर होंट मैं देख रहा हूँ, लेकिन उस दिन सी कमरे में, विनोत के सीने पर तुम्हारा प्यार से जुका हुआ सर भी मैंने देखा था, इन्हीं आँखों ने देखा था, उस दिन तुम खुश थी, और यही देखकर मैंने मौत का उटता हुआ हाथ उस पर से रोक लिया, तुम मेरे काफ़ात उसे देकर यह समझी थी, कि मैं पकड़ा जाओंगा मुझे फासी हो जाएगी और तुम्हारे रास्ते के तमाम काटे दूर हो जाएगे, लेकिन तुम्हारी यह ख्वाहिश भी पूरी नहीं हुई शीला, उस रोस भी अगर मैं चाहता तो उसे वहीं खतम कर देता, लेकिन मुझे यह ख्याल आ गया कि मैंने कभी किसी जी महबत की थी, मुझे किसी के उज़रते होई सुहार का ख्याल आ गया, खैर, मैंने यह गिले शिक्वे करने आया हूँ न तुम्हें देखने, मुझे एक ज़रूरी काम यहां लाया है, एक ज़रूरी काम? विनोद से कह दे गुरूजी और गोपाल भाया को रहा कर दे, मैं क्यों उनसे कहूं, मैंने तो तुम्हे धोका दिया है न, फिर मैं तुम्हारा काम क्यूं करूं? अपना स्वहाग काम रखने के लिए, अगर विनोद ने ने छोड़ा तो वो भी जिन्दा नहीं रह सकता, शीला, विनोद आ रहा है, तुम्हें चीता सोच लो, राम, तुम भी मुझे नहीं समझे, तुम भी मुझे नहीं समझे रहा है, रो रही हो, रुलाने वाली रो रही है, राम की याद आती होगी, लेकन बिचारा आये कैसे, और अगर आये भी, तो मेरे लिए तो बहुत अच्छा है, उस दिन जो कागस छोड़ गया था, एक खूब काम आये थे, तुम दोनों कितने ब्योकूफ हो, तुम ने भूल से राम के कागस मुझे दे दिये, मुझे उसके ठिखाने का पता चल गया, और राम तो उसने मुझे जान ही से मार डालता, लेकिन मैंने कहा, शीला मुझे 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 चोड़ दिया, उस ब्योकूफ ने मुझे छोड़ दिया, तुम कितने बुजदिल हो, तुमने छूट बोलकर अपनी जान बचाई, और राम कितना बहादर है, उसने हाज में आवे दुश्मन को छोड़ दिया, राम बहादर रिखे, और मैं दुश्दिल हूँ, जी में आता है कि तुम्हारी जबान खेच दू, कलाग हो दुश्मन को, राम के लिए तुम्हारा यहाल हो रहा है, मेरी सख्ती का निशाना बन रही हो, लेकिन फिर भी तुम्हारी दिल से राम का ख्याल नहीं जाता, राम का ध्यान कैसे जाई, मैंने उससे मुखबत की है, सौधा नहीं किया, मेरे आखरी सांस तक मुझे राम का ध्यान रहीगा, शादी से पहले भी तुम्हारे ऐही कहा कर्ती थि, लेकिन तुम्हारे मराने का तरीका मुझे आता है गौपाल की मौत की दर से तुमने मेरे साथ शाजी की इस ओज गौपाल मेरे पंजय में है तुम अपने आपको मेरे हवाले कर दो नहीं तुम गौपाल को मैं ठासी की तक्रिफ लटका दूगा मुझे गुरुदेव और गुपाल भाया की रहाई चाहिए अगर मैं अपने आपको तुम्हारे हवाले कर दूँ तो तुम गुरुजी और गुपाल भाया को छोड़ दोगे छोड़ तो नहीं सकता हां फासी की सदा से जरू बचा सकता हूं अच्छा तो तुम मुझे उनसे एक दफा मिला सकते हो तो क्या तुम मुझे एक दफा उनसे मिला दो अच्छा मैं जाकरके उन्हें ले आता हूं मुझे उमीद है कि तुम मेरी हो जाओगी छी तुम चले जाओ यहांसे मैंने खाओ तुम चले जाओ यहांसे अच्छा मुझे माफ कर दो शीरी रॉप मुझे माफ कर दो रॉप तुम मुझे मिल गह रहा हूं अब मैं चैन से मर सकूँगी ऐसे नहीं होगा शीर तुम जी होगी मेरे लिए जी होगी मैंने तो ऐसा ही चाहा था तुम जो चाहूगी ऐसा ही होगा तुम ज़ीमा जिंदा रहना है क्योंके मुझे जिंदा रहना है तुम पहाणों पर चली जाओ, शील, मैं भी वहाँ होगा तुम, तुम वहाँ होगे, राम मैं वादा करता हूँ, मैं भहाँ होगा फिर तुम अच्छी हो जाओगी च्छो मैं अच्छी ना हुई तो ऐसा न कहो शील मैं तुम्हें इश्वर से मान लूगा इश्वर तुम्हारी मानेंगे उन्हें मानना ही पलेगा वैसे ही हो राम, बिलकुल वैसे राम, विनोदा रहा है मैं अपने वादे के मताबिक इन्हें ले आया हूँ अब तुम्हें अपना वादा पूरा करना होगा वैनोद, मैं इनसे कुछ बातें करना चाहती हूँ हाँ, बेशक, बेशक तुमने हमारे यहां लाए जाने के लिए कोई वाइदा किया है तुम्हारी यहालत क्या हो गई है कुछ नहीं अच्छे भले हो तुम्हारी शकल से तु यह मालूम होता है जैसे तुम्हें मुस्क कराए हुए भी एक जमाना गुजर गया हूँ नहीं मैं खुश हूँ नहीं शीला, तुम खुश नहीं हो मुझे यादा रहा है एक मरतबा मैं पहले भी इसी तरह जेल से छोड़ दिया गया था कहीं तुमने कहीं तुमने मेरी खातर तु बेनों से शादी नहीं की याद शील ये तुमने क्या किया शील मेरी खातर अपना सुख अपना प्रेम सब कुछ बलिदान कर दिया मैंने तो कुछ भी नहीं किया भीया मैंने तो भाईयों के लिए अपना जीवन तक बलिदान कर देती है फिर भी क्यों किया शील भीया मैं ओट कहता था तुम फांसी पर चढ़ा दिया जाओंगे तो भी क्या होता क्या हो जाता शील मेरी अच्छी बेहन मुझे माफ करना मैंने तुम्हारा दिल दुखाया था राम गुपल भाईया अच्छी शील भाईया भाईया कृपल कौपल कृपल युम्हा द। फुकल औि रूझ रूभ वह बंदिते हैं उन्हीं आगे गुपल भी ये चलिए चलिए मैं नहीं जाओ तुम जाओ रहा हूँ मैं इसा भादी हूँ रहा हमारा सुल छिपकर लड़ना नहीं बलके सत्यागा करते हो गृटता आपी जाना है तुम जाओ रहा हूँ तुँ जाओ रहा हूँ मगवान तुवारी रखिए चाओ चाओ पको जाओ जा रहा हूँ तुम ने ने बगाए आखिए तुम ने निकल जाओ रहा चाओ क्या बात है विनोट, कुछ नहीं पिदालिए इसरा मेरे साथ देडे, देडे, देडे विनोट साथ, जीबी इसस्टेड में पहुँचुका है? अब जल्द ही इनने किसी पहाड पे भेज़ दीजी भेज़ दूगा? हाँ, जरूर भेज़ दीजी जरूर भेज़ दूगा वहार राम आएगा राम आएगा? मैं उसे किरिफ़तार करूगा मैं उसे किरिफ़तार करूगा सहाब इलाज की तो आपको भी जुरूरत है हाँ मेरा इलाज भी हो जाएगा अचार आपको जुरूरत है शीला देवी शीला देवी राम्हा क्या रहा आजाएंगी वो आया नहीं तो तुमने मुझे क्यों जगाया मुझे सोजाते तो मैं ठक गई हूँ वो आये तो उसे कहते न शीज तुम्हरे इंतिजा करके चली गई ऐसा न कहो शिला देवी वो जरूर आ जाएंगे और तुम भी जिन्दा रहोगी नहीं अब मैं जिन्दा नहीं रहूँगी देखती नहीं ये बेखोशी मौत की बेखोशी है झाल राम तुम्दे से आयो राम शी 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 मेरी राम मैं तुम्हारी राह तक थी रही मगर तुम नहीं आए काश तुम आजाती मैं तुमसे महबत के खीत सुनती और फिर शी उठो शी मैं आगया हूँ मैं आगया हूँ शी शी मागर शी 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 वो बचले, वो बचले एड़ी तरने शील, वो बचले, बचले शील मैं को अदर्दीम शान, कम लेने तुमसे कुछ कहा कुछ तो नहीं कहा उसने अच्छा वा उसने कुछ नहीं कहा तो गुरुजी के खतका क्या जवाद दिया जाए राम मेरा खेला है अज शाम की गाड़ी से तुम खुदी चली जाओ गुरुजी से कह देना के शील के अच्छे होती मैं आजाओ हम आपके लिए कुछ लाएं हैं क्या कितने अच्छे हैं आपने हम से कहा हमने फूलों से कहा हूं आप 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 हम आप आप क्य। आप आप अब तुम अपने आपको गिरफ़तार समझो जिनोट मुझे शीला के सामने गिरफ़तार न करो अपने हाथ में आपको छोड़ देना मैंने नहीं सिखा जिनोट मैं वादा करता हूँ कि आज रात को मैं अपने आपको तुम्हारी आगाले करता हूँ अजात होने में महुत देर है शीरा का खैल करो विनोट वह अभी अच्छी हुई है देखो राम मैने ये पूल राम राम अच्छा तुम जा सकते हो लेकिन स्याल लखो भागने कोशिश नहीं करना खोने कोने पर मेरे आदी मौझूद है राम राम किसी से बातें कर रहे थे गुरुजी ने संदीशा भीजाये मुझे क्यम चाना होगा तुम मझे छोड़कर चले जाओगे राम मैं तुम छोड़कर कब गया शी हमेशन तुम्हारे पास ही राम मच जाओ मुझे जाना ही पड़े शी मैं वादय कर चुका हूँ लोटकर कब आओगे जब मैं देश की आजादी की जंग जीत लूगा जब लोग मुझे कंदों पर उठा लेंगे जब तुम फूनों का हार लिए मेरी राह तक रही होगी मेरा हट तक तीर होगी जाओगे कब मैं मैं नहीं जानना चाहती मुझे वो घरीना बताओ जो मुझे तुम से जुदा करेगी तुम इस वक मेरे पास हो मेरे लिए सब कुछ है तुम चले जाना बजना मना हो जाए बजना मना हो जाए मुखबत का पसाना जर्द पर आंकों में नाना बजना मना हो जाए बजना मना हो जाए मुखबत का पसाना जर्द पर आंकों में नाना दुनिया में मुखबत की यही रीत है दिल यही रीत है दिल जल जाना बजना मना हो जाए बजना मना हो जाए मुखबत का पसाना जर्द पर आंकों में नाना कह देना कहीं आंको मेरे दिल की कहानी कह देना कहीं आंको मेरे दिल की कहानी जर्द दरी धड़कं कहीं सुन लेना जमाना ओ दर्द पर आंकों में नाना बद नाम ना हो जाए बद नाम ना हो जाए मुखबत का पसाना ओ दर्द भरे आंस वो आंकों में नाना जाने मुखबत कहीं बस मेरी दुआ है ऐ जाने मुखबत यहीं बस मेरी दुआ है यही बस मेरी दुआ है ओ जाए तरसाथ मेरी जाभी दुआना ओ दर्द भरे आंस वो आंकों में नाना बद नाम ना हो जाए मुखबत का पसाना ओ दर्द भरे आंस वो आंकों में नाना आंस प्राइ दुआ है झाल Healing बास झाल खास भीbas नहीप पास पास चास झाल पास पास कषीज़ पास लॉश खrो झें अिल अशो ना अन वो गदा peng वो कंचाने, का विपि! allen वो भामंप का वेटес, कर दहाँ?, जिन्टावन मंपालत ले जुमी मुझाए। टिम कनाब शाय पाड़। घॉआ ऑदर सौरकादाब। टिम कनाब। घॉआ खाकथ गॉआ टिम कनाब। जॉआप। गादर दोर कदा मुद्दावाद गादर दोर कदा मुद्दावाद तुम्हारे खिलाफ ल्जामात है बादशाह से बगावत करना इस मकस्द के लिए एक पार्टी में शामल होकर लोगों में बगावत का परचार करना गाव में डाका डालना सरकारी खजाने को लूटना हुकूमत के अफ्सान को कतल करना और पुलिस की चौकियों को जलना सरकार तुम्हे अपनी सफाई पेश करने के लिए वकील मुकरर करने की इजाज़ देती है और अगर तुम खुद अपनी तर से वकील मुकरर नहीं कर सकते हो तो सरकार की तर से तुमारे लिए वकील मुकरर हो सकता है मेरे लिए वकील मुकरर करेंगे आप आप ही मेरी खिसमत का फैसला भी करेंगे ये दोहरी तद्बीर एक मजाख से क्या कम है वकील, अदालत, पानून ये सब एक खेल है एक पधेशी नट का धोंग है मैं इस धोंग में को हिस्सा नहीं लेना चाहता तो तुम्हारा मतलग ये है कि तुम अपने लिए कोई वकील नहीं चाहते मैलाद मुझरिम का वकील मैं हूँ 20 साल तक सरकार की खिदमत के बाद आपने इस्तिफा दिया इसलिए कि आप अपने बेटे के उन गुनाहों की हमायत करें जिन गुनाहों के लिए आप खुद लोगों को सजाएं देते रहें जी हाँ मैं इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि आप सब के सामने एक पाल करूँ कि जिन्दगी के 20 साल मैं गलती पर था वो जिन्दगी के बेहतरीन 20 साल जिसमें अपनी मुल्क की खिदमत करने के बजाए मैंने अपने मुल्क के साथ ख़दारी की और जिसका सिला ये मिला इसलिए कि आप मुझरिम के बाप है और कानून के पंजर से अपने बेटे को बचाना चाहते हैं मैं अपने बेटे को बचाने के लिए यहां नहीं आया हूँ मैं ये जानता हूँ कि ये कार रवाई एक फरेग है बारा, मैं ये भी जानता हूँ, कि मुझरिम की सजा मुकरर हो चुकी है और अब किसी भी वकील की बहस से, वो बदली नहीं जा सकती मुझरिम के खिलाफ जो इल्जामात है, उनके बारे में आपको क्या कहना है? मुझरिम के खिलाफ जो इल्जामाग की फैरिस सुनाई गई है वो बिलकुल गलत है मुझरिम के खिलाफ सिर्फ एक ही इल्जाम है बाशा के खिलाफ बगावत मुझरिम ने जो कुछ किया है उसी बगावत के रास्ते पर चलते हुए किया है बिदेशी सरकार के खिलाब बगावत करना कोई जर्म में ही मैं आप से पूंचता हूँ कि किस गुलाम मल्क में आजादी के लिए बगावत नहीं हुई आजादी के लिए गतल खूल नहीं हुई अमेरिका में आजादी की जंग लड़ी गई सांस में हुकूमत का तख्ता उलड़ दिया गया रूस में इनकलाब हुआ और आज जिन अंग्रेजों के इशारे पर आजादी की तहिक को कुछल रहे हैं उन्होंने खुद अपने बाशाचार चाल संबल को प्रासे के तख्ते पर लड़काया था उस वक्त बागियों को डाकू कहा गया और आज अन डाकूँएं को हीरो कहा जाता है ना काम इनकलाब का नाम बगावत है और कामिया बगावत का नाम इनकलाब होता है आज हिंदोस्तान का बच्चा बच्चा इस अर्जादी की जंग में कूदने को सैयार है आप इस चोच को बगाव कहकर खुश हो सकते हैं आप मुझरिम को सजा दे सकते हैं इसलिए ये बगावात अभी इनकलाब नहीं हुई अगर ये बगावात इनकलाब हो जाती तो मुझरिम के कठेरे में आप खड़े होते अपने चुर्मों का कफ़र आदा करने के लिए मैं करा होता और कोई बागी इस अदारत की कुर्टी पर बैठा होता राम को राम को इनकलाब जिनावात राय बहादर दोर कादा जिनावात राम जिनावात राम को राम को राम को उसको आजद कराने के लिए आवाज बलंड की. वह मुझरिम। उसमे भूकों नंगों की मदद की और वह मुझरिम। उसमे गद्दारों को रास्ते से हटाया और वह मुझरिम। वह भी I.C.S होसकता था आपकी तरह वो भी अदालत की कुर्सी पर बैठ सकता था उसने अपने मुल्क के लिए रुपया, पैसा, इज़त, आराम, उदा, खुची सब कुछ छुका दिया और वो मुझरिम जदबाज की रौ में वहकार आप कानून की हमदर्बी हासल नहीं कर सकते इसके जुर्म तो जुर्म ही रहेंगे हाँ, वो मुझरिम है और उस पर मुखर्मा चलाने वारी आपकी ब्रेडिश सरकार बेगुना है आपकी ब्रेडिश सरकार ने लाखों बेगुना हो की जान ली लाटी चार्ट किये, गोलिया बसाई, चलियान वाला बाग में इंखराब की आवाद बन नहीं कर सकते इंपेरियरिस की दीवारे फ़रा रही है आप उनको ठाना चाते हैं जरजला आएगा, महट तूटेगा दीवारे गिरेंगी और आप भी उसके साथ गिरेंगे लोग आप पर हसेंगे पहरेंगे ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने मुल्क की आजादी को बेचा बतक को बेचा, इंसानियाद को बेचा उसके आप मुल्जमों के कटारे में खड़े होईगे और कोई राम अधारत की कुछी बरबटकर आप की तखनीक का फैसला करेगा राम को पासी की सजा होगी जराम की बाम कार राम करेगा की सजा इंसानियाद का इंसारं में झाम-निल राम, तुम कितनी बड़े हो गए हो, लोग तुम्हारी जैजेकार करते हैं, कहते हैं, राम जिन्दा बार यह सब तुम्हारा ही तु आशिरवाद है माँ, तुमने सारी उमर आशिरवाद के सिवार कुछ नहीं मांगा, कुछ और मांगो बेटा, मैं, मैं एक बाशील से मिलना चाहता हूँ, माँ, हाँ, मैं ले आते हूँ उसे, तुम कितनी अच्छी हुआ, देखिए, यह शरील क्या कह रहा है, आप ऐसे कुछ कहिए न, कुछ तो कहिए, हाँ, पेटा जी, अब हाँ, आप तुम जहाँ, हाँ हो 나랑 फखेमा, मने शर्दें राटों! बर्म मेरे बख़च़ वाटों, मेरे भर्त मेटें रिएले करते ही एचात। मह बाटों, मत... झाल, करत जुमा जाओ? मत रुमा मत रुमा बेल bisa ओर मुल के लुमा मत रुमा मत रुम कर दो दो कर दो कि दो कि दो कि पन्ट आटने . हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है तुम्हारी जैजयकार से समीन आसमान सारा संसार कुझ रहा है ने कहती थी ना जब तुम देश की अजादी की जम जीत कराऊंगे तो लोग तुम्हारी जैजयकार किनारे लगाएगे बतन की राह में बतन के नोजवा शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवा शहीद हो तुकारते है ये जमीन आसमा शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवा शहीद हो बतन की लाज जिसको थी बतन की लाज जिसको थी अजीज अपनी जाम से बो नोजवान जा रहा है आज कितनी शाम से इस एक जवा की खाक पर हर एक जवा शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवा शहीद हो है कौन खुश नसीब मा के जिसका ये चराग है चराग है बो खुश नसीब है कहां ये जिसके सर का ताज है अमर वो देश क्यों न हो के तू जहां शहीद हो बतन की राह में बतन के नोजवा शहीद हो देखो राप लोगों ने तुम्हें कंदों पर उठा लिया है और मैं फूलों का हार लिये तुम्हारी राह देख रही हूँ मेरी तरफ देखो मेरी तरफ देखो रहा तुम मेरी तरफ देखते भी नहीं वही हुगाना जो मैं कहती थी तुम्हे इतने पुरसत भी ना होगी कि मेरी तरफ ये काम उठा कर देख सको अच्छा मेरी तरफ देखते नहीं तुम्हेरी ये भी तरफ दुस्मे काल कर लो तुम्हेरी भी तरफ देखते नहीं तेरो ला, रपियाई रपियाई कहीद तेरी मात ही तेरे वतन की जिंदगी तेरे लहू से जाग उठेगी इस चमन की जिंदगी जिंदगी खिलेंगे फूल उस जगा पे तू जहां शहीद हो बतन की राह में बतन के नौजवा शहीद हो बतन की राह में बतन के नौजवा शहीद हो कहीदों की जिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले बतन से मिटने वालों का यही नामों निचा होगा कहीद आर्जवा